जंजाल है जिसमें आप ग्रस्त हो, इसमें आप फंसे हुए हो, उससे इसको फाड़ो और उससे बाहर निकलो और अपनी लाइफ जियो। लाइफ जो है बहुत छोटी है। क्यों? क्योंकि आज की डेट में लोगों के पास इतना टाइम ही नहीं है कि लिटरली नहीं है टाइम उनके पास। Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. I hope कि आप सभी अच्छे होंगे और जैसे कि आप सबने थंबनेल में देख ही लिया होगा, आज की वीडियो का टॉपिक है कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको अगर आप लाइफ से हटा देंगे तो आपकी लाइफ मज़ेदार हो जाएगी, ए वन हो जाएगी, मतलब वाह वाह हो जाएगी। ठीक है, तो वो सब बातें मैं भी आपको बताने वाली हूँ आगे वीडियो में, लेकिन उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि जब भी मैं कोई ऐसी वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको शो हो जाए। चलो जी, अभी हम एक एक करके सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे और उनको हटाएंगे लाइफ से। ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ है जिसको आपने हटाना है अपनी लाइफ से, वो है एक्सपेक्टेशन। मतलब आपने लाइफ में किसी से भी कुछ भी एक्सपेक्ट नहीं करना। ये चीज़ जिस दिन आपकी आप में आ जाएगी ना, उस दिन आप मतलब हैप्पी हैप्पी हो जाओगे। आज की डेट में 95% से ज़्यादा जो पॉपुलेशन है ना, वो इसी प्रॉब्लम में है। उनकी जो, अगर आप उनकी कोर प्रॉब्लम देखोगे ना, आप उनको पूछोगे भाई क्यों निराश हो, हैं जी उसने, मैंने उसके लिए इतना किया, उसने मेरे लिए ये नहीं किया, ये रीज़न है उनकी नाराज़गी का। इतने निराश हो इसलिए क्योंकि उन्होंने दूसरों से उम्मीदें इतनी लगाए रखी हैं। वो उनको भी पूछेगा आप क्यों दुखी हो, मेरे हस्बैंड ऐसे करते हैं, मेरे बच्चे ऐसे करते हैं, वो ऐसे नहीं करते, वो मेरी उम्मीदों पे खरे नहीं उतरे, अच्छा मैं ये चाहती थी लेकिन ये हो गया, मुझे, मैंने तो कभी नहीं सोचा था कि मेरे को ऐसा ससुराल मिलेगा लेकिन मेरे को ऐसा ससुराल मिल गया, मैंने तो कभी नहीं सोचा था कि मेरा कॉलेज ऐसा होगा तो मेरा कॉलेज ऐसा है, ऐसा तो किसी का भी कॉलेज नहीं है। बहुत सारी उम्मीदें लगा रखी हैं उन्होंने। उन्होंने सोसाइटी में दूसरों से बहुत सारी उम्मीदें लगा रखी हैं और जो बेस मेन रूट काज है ना उनकी जो सैडनेस का, वो यही है। जिस दिन आपको ये चीज़ समझ में आ गई ना कि हमें दूसरों से कुछ भी एक्सपेक्ट नहीं करना, इवन कि अपने बच्चों से भी एक्सपेक्टेशंस छोड़ दो। इतने सारे पेरेंट्स हैं वो अगर अपनी लाइफ में कोई सपना पूरा नहीं कर पाते हैं, वो कहते हैं कि मेरा सपना मेरा बच्चा पूरा करेगा। क्यों भाई, क्यों करेगा? उसके अपने सपने नहीं है, उसकी अपनी लाइफ है ये। Let him live his life in his own way. उसको उसकी ज़िंदगी उसके तरीके से जीने दो। आपने अपनी ज़िंदगी अपने तरीके से जी है। अगर आप बोल रहे हो कि मैं अपना ये सपना पूरा नहीं कर पाया, तो ऑब्वियसली आपने हंड्रेड परसेंट अपने उस सपने पे नहीं दिया है। और अगर आपने नहीं दिया, जो काम आपसे नहीं हुआ, वो आप उस काम की उम्मीद रख रहे हो कि आपका बच्चा वो आपके लिए करेगा। क्यों करेगा भाई? नहीं, ये उम्मीद नहीं रखनी। मतलब मैं ये एक टॉन्ट नहीं कर रही किसी को, या मैं एक ये वो नहीं बोल रही कि आप क्यों उम्मीद रख रहे हो। मैं सिंपल बोल रही हूँ कि अगर आपको खुद खुश रहना है तो आप उम्मीदें छोड़ दो, किसी से भी उम्मीदें छोड़ दो। ये जिस दिन आपने उम्मीदें करना छोड़ दी ना, मज़ेदार आपकी लाइफ हो जाएगी। आप खुद बोलोगे कि यार मैंने ना उम्मीदें करने छोड़ दी हैं और अब मेरी लाइफ बड़ी मज़ेदार है।
तो उम्मीदें करने छोड़ दो, पेरेंट्स से भी नहीं रखो, और पेरेंट्स को बोल रही हूँ बच्चों से भी नहीं रखो, हस्बैंड को बोल रही हूँ वाइफ से भी नहीं रखो, और वाइफ को बोल रही हूँ हस्बैंड से नहीं रखो। मतलब किसी से भी नहीं, किसी से भी नहीं। हाँ, अगर आपको रखनी है, बड़ा मन है किसी से उम्मीद रखने का, तो आप खुद से रखो और अपने खुदा से रखो। मतलब इसके सिवाय किसी से उम्मीदें नहीं रखो, क्योंकि जो आपकी उम्मीदें, आपकी हर चीज़ में जो खरा उतरता है ना, वो सिर्फ और सिर्फ आपका ईश्वर है, उसके सिवाय कोई नहीं है। तो अगर आपका मन भी है ना कि भाई किसी से मेरे को भाई अब ऐसा तो नहीं हो सकता, मुझे तो उम्मीदें रखनी है, मुझे तो आदत है उम्मीदें रखने की, तो आप भगवान से रखो ना, उसको कोई चीज़ चाहिए उसको बोलो। कोई उम्मीद है अगर कि मेरे साथ अच्छा होगा, तो वो उम्मीद आप अपने भगवान से रखो और किसी से नहीं, ठीक है। पहली चीज़ समझ में आ गई, क्लियर हो गया। तो ये उम्मीदों का जो एक जंजाल है जिसमें आप ग्रस्त हो, इसमें आप फंसे हुए हो, उससे इसको फाड़ो और उससे बाहर निकलो और अपनी लाइफ जियो, ठीक है। दूसरी चीज़, दूसरी चीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये है कि जो काम करने का मन कर रहा है ना, जो भी काम करने का मन कर रहा है उसको कर लो, क्योंकि लाइफ जो है बहुत छोटी है और इतना हमारे पास टाइम नहीं है कि हम सोचें कि हम ये काम करें या हम ये काम ना करें, हम ये काम करें या हम ये काम ना करें। अनलेस अनटिल वो काम इलीगल नहीं है, अनलेस अनटिल वो किसी के सेंटिमेंट्स को हर्ट नहीं कर रहा, तो आप वो काम कर सकते हो। फिर से बता रही हूँ, इलीगल नहीं होना चाहिए। अब आप बोलो कि मेरा मन कर रहा है मैं उसका <laughs> मर्डर करके आ जाऊँ, तो वो मत करना, फिर आके लोग मेरे को ही इस वीडियो में कमेंट करेंगे कि भाई तूने ही बोला था कि जो मन कर रहा है कर लो। नहीं, जो मन कर रहा है कर लो, but terms and conditions applied कि भाई दायरे में रह के लीगल चीज़ें होनी चाहिए, वो कर सकते हो आप। जैसे अभी मैं जब स्टूडेंट थी, अपनी एग्जाम्पल ही दूंगी क्योंकि बाकी लोगों का तो मेरे को ज़्यादा पता नहीं है। मैं स्टूडेंट थी, जब थर्ड ईयर सेकेंड ईयर में थी, मेरा मन उस टाइम पे किया कि मैं स्टिचिंग सीखूं, जबकि मेरा टोटली फील्ड ही डिफरेंट है, मैं डॉक्टर लाइन से हूँ। और उस टाइम पे मेरा मन किया कि मैं सिलाई सीखूं, तो मैंने सीख ली। मैंने ये नहीं सोचा कि लोग सोचेंगे कि यार ये सिलाई सीख रही है, कपड़े सी रही है, सूट सी रही है, तो मैंने ये नहीं सोचा कि लोग मेरे बारे में ये सोचेंगे। मैंने सीख लिया और आज की डेट में मैं सूट खुद से सी सकती हूँ। वो अलग बात है कि मैं नहीं सीती हूँ, मैं टेलर से ही सिलवाती हूँ कि मेरे पास टाइम नहीं होता, लेकिन मुझे आता है। तो मेरा उस टाइम मन किया था करने का, वो आ, मुझे लगता है कि चार पाँच दिन का वो प्रोसेस था। उस चार पाँच दिन में मैंने हंड्रेड परसेंट दिया अपना और मेरा मन था तो मैंने कर लिया। और आज मेरा मन नहीं करता सीने को तो मैं नहीं सीती हूँ, जिस दिन मन करेगा तो फिर से सीऊँगी अपना कपड़ा।
तो कहने का मतलब है ये एक बहुत छोटी सी चीज़ है। और मेरा बीच में मन किया था, मैं अपना बता रही हूँ, मैं अपनी लाइफ बिल्कुल मज़े से और बिंदास जीती हूँ और मेरे को सीरियसली आज तक किसी भी चीज़ का गिल्ट नहीं है लाइफ में। मतलब अब मेरा पीछे इंटर्नशिप के बाद मैं अपना बता रही हूँ, मैं हॉस्पिटल में ज्वाइन किया हुआ था, लेकिन उसके साथ साथ मेरा मन था कि मैं ब्यूटी पार्लर खोलूँ घर पे ही। कमर्शियली मैं नहीं खोल सकती थी, तो मेरा मन किया मैं घर पे ब्यूटी पार्लर खोलूँ, तो मैंने खोला और वो मेरा अच्छा चला कुछ देर, और मैंने कुछ ही देर चलाया, वो मेरा अच्छा चला। तो कहने का मतलब है कि जो भी मन कर रहा है वो करो, क्योंकि अगर आपने नहीं किया ना, वो जो गिल्ट होगा, वो जो रिग्रेट होगा, जो आपको आज से दो साल बाद या कुछ देर बाद होगा, उससे बेटर नहीं है कि आपका अगर आज कोई चीज़ करने का मन कर रहा है और आप उसको कर रहे हो और आप फ्यूचर में बोलोगे वाह यार मैंने वो कर लिया था और आज मतलब मेमोरीज़ है मेरे पास यार, या मेमोरीज़ हैं, या कोई एक्सपीरियंस है, या आपने कोई चीज़ सीख ली उस चीज़ को उस टाइम पे करके, तो करो। ये मत सोचो उस टाइम पे कि भाई अगर मैं करूँगी तो अगर नहीं सक्सेसफुल हुई या नहीं मेरे से हुआ या कुछ गलत हो गया, तो गट्स रखो अपने अंदर। मेरे कहने का मतलब है गट्स रखो इतने कि जो काम करने का मन कर रहा है उसको करो। और तीसरी चीज़ जो आपको अपनी लाइफ से हटानी है वो ये है कि लोग क्या सोचेंगे। अगर आपका कोई काम करने का मन है ना, वही मैं बता रही हूँ, अगर आपका कोई काम करने का मन है तो कर लो, और ये मत सोचो कि लोग क्या सोचेंगे। वही ये तीसरा और सेकंड और थर्ड जो पॉइंट है ना, ये दोनों एक दूसरे के साथ इंटरलिंक्ड है कि लोग क्या सोचेंगे ये नहीं सोचना है, लोगों से उम्मीदें नहीं रखनी है, लोगों ने क्या सोचना है ये नहीं सोचना है। क्यों? अब मैं आपको इसका मतलब ऐसे नहीं बोलूँगी कि आप बस लोग क्या सोचेंगे ये मत सोचो और मत सोचो। इसका मैं आपको प्रूफ के साथ कुछ बातें बताऊंगी जिससे आपको समझ में आएगा कि हाँ उन चीज़ों पे हमने ध्यान नहीं देना है। क्यों? क्योंकि आज की डेट में लोगों के पास इतना टाइम ही नहीं है कि वो आपके बारे में सोचें। लिटरली नहीं है टाइम उनके पास। बहुत सारी मतलब जनरेशन, हमसे एक जनरेशन ऊपर के जो लोग हैं वो ये सोचते हैं कि यार अगर ऐसा हो गया तो लोग क्या सोचेंगे, वो क्या कहेगा, वो अगर वो आपको खाने को देता है कोई आपको कुछ, आपकी कोई प्रॉब्लम, जब आपकी फैमिली में कोई बड़ी सी प्रॉब्लम आती है वो आते हैं आपके पास, उस टाइम पे भी आपके लव्ड वंस आएंगे। और जो आपके लव्ड वंस होंगे ना, आप कुछ भी करो वो आपके साथ में होंगे, वो आपकी बातें बैक बिचिंग कभी नहीं करेंगे। और जो लोग आपके बारे में अगर ऐसे सोचेंगे भी ना, जो सोच भी रहे हैं एक्स वाई जेड लोग आपके बारे में, आप उनकी लाइफ के को एक बार देख लो, वो किस कितने पानी में है, क्योंकि वो दूसरों के बारे में ही सोच रहे हैं तो उनको अपने बारे में सोचने का टाइम ही नहीं है।
तो इन लोगों को भी अपने लाइफ से टट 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 हटा दो। मतलब लाइफ से तो अब अपने सराउंडिंग से तो नहीं हटा सकते, लेकिन अपने माइंड से हटा सकते हो। तो अपने माइंड से इनको हटा लो, इस थॉट को ही हटा लो कि लोग क्या सोचेंगे। पहली चीज़, ओवर एक्सपेक्टेशंस या एक्सपेक्टेशंस भी हमने किसी से नहीं रखनी है। दूसरी चीज़, जो काम करने का मन कर रहा है, कुछ भी करने का मन कर रहा है, टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाइड, वो आप काम कर सकते हो। तीसरी चीज़, दूसरों के बारे में मत सोचो भाई, क्योंकि दूसरे के माइंड को आप कंट्रोल नहीं कर सकती कि वो क्या सोचेगा, है ना, उसका कैसा, किस इन्वायरमेंट में उसका पालन पोषण हुआ है, कैसा उसका थॉट प्रोसेस है, हम उसको अल्टर नहीं कर सकते, तो हम उसको उसके बारे में सोच भी नहीं सकते। ठीक है, ये कुछ बातें थी। अगर आप इन बातों का लिटरली ख्याल रख लें अपनी लाइफ में, तो आपकी लाइफ मज़ेदार ए वन वाह वाह हो जाएगी। चलो जी, आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलूंगी ऐसी किसी अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए रखिए अपना बहुत बहुत ख्याल। Love you all guys, bye bye.